BGDG 172 chapter number seven unit number seven कार्यों को जेंडरीकृत करना। पेज नंबर 97 को ओपन कर लीजिए, ठीक है। पेज नंबर 97 में अगर आप देखोगे सेवन पॉइंट थ्री ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, पारंपरिक विमर्श, और दूसरा जो है सेवन पॉइंट फोर समकालीन विमर्श। यही दो पॉइंट इसमें आपके एग्जाम में रहेंगे जो एग्जाम में आ सकते हैं, जिनको एग्जाम में पूछा जा सकता है। यही दो पॉइंट हैं, ठीक है। और एक देखो ये दो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो इसमें एक इंपॉर्टेंट सेक्शन रहेगा जो एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, सेवन पॉइंट सेवन को देखिएगा क्या है, कार्यस्थल में जेंडर भेदभाव हिंसा, यानी कार्यस्थल में जेंडर भेदभाव भैया कैसे हो रहा है, हिंसा कैसे हो रही है। यानी कार्यस्थल का मतलब होता है वर्क प्लेस। अगर किसी वर्क प्लेस में महिला भी काम कर रही है, लड़कियां भी काम कर रही हैं, तो उनके साथ किस प्रकार का भेदभाव होता है, हिंसा होती है, या इस प्रकार की जो चीजें होती हैं उनको लेकर के इसमें है। बोलिए इसमें क्या रहा, 7.3, 7.4, 7.7, ये तो इम्पोर्टेंट रहा है। बाकी बाकी इसमें अगर और देखेंगे जो आ सकता है, जैसे इसमें एक चीज दे रखी है, कार्य को कार्य के मापने हेतु मानक, यानी महिलाएं जो काम करती थी या जो काम होता था उसको किस आधार पे मापा जाता था, यानी स्टैंडर्ड कैसा है, ठीक है, स्टैंडर्ड्स। और एक और है श्रम बल सहभागिता और अर्थव्यवस्था में जेंडर अंतराल। अर्थव्यवस्था में ये दो चीजें हैं और बची हुई हैं, तो इनको सबसे पहले हम देखते हैं पारंपरिक विमर्श क्या है और समकालीन विमर्श क्या है, ठीक है। तो इसको अगर मान लो जैसे दस नंबर में पूछ सकते हैं या उस टाइप के क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है, या दोनों में डिफरेंस पूछा जा सकता है भाई, पारंपरिक विमर्श और समकालीन विमर्श क्या है, ठीक है। पारंपरिक का मतलब पुराना है, ठीक है, ओल्ड, और समकालीन का मतलब नया है, यानी न्यू। विमर्श क्या है महिलाओं को लेकर के, वर्किंग को लेकर के, कि उनको काम जो जो काम कर रही हैं उनका कितना मानक है, कितना नहीं, उसका कितना मूल्य है, ठीक है, उसी को लेकर के। और फिर काल भाई कार्यस्थल पर कैसे भेदभाव होता है। तो जैसे हम पहले देखेंगे 7.3 को ओपन कर लीजिएगा, क्या कहें, पारंपरिक विमर्श यानी डिस्कस। देखो हमने प्रारंभिक मानव समाज के बारे में पढ़ा है जो समतावादी थे, यानी कह रहे हैं कि भैया हमने पहले वाले जो समाज है, पुराना जो हमारा समाज है वो कैसा था, समतावादी था, ठीक है। पुरुषों ने शिकार किए, महिलाओं ने पुरुषों ने शिकार के लिए मछलियां पकड़ी तथा भोजन के लिए आवश्यक कच्ची सामग्रियां उपलब्ध कराई। यानी जो पुरुष होता था, ध्यान रखना, पुरुष क्या करता था पहले के समय में, पुरुष क्या करते थे कि जैसे मान लो कि लकड़ी लेना, लकड़ी जंगल से काट करके लाना, मछली पकड़ के लेकर के आना, भोजन के लिए आवश्यक जो कच्ची सामग्री है, जैसे मान लो कि शिकार करना है, जंगल वंगल में शिकार करना हो, इनका करना, इन कामों को करने के लिए जरूरी औजार बनाते थे। इन कामों को करने के लिए जो पुरुष होता था उसका काम क्या भैया, खाने पीने के लिए कह सकती हो कि जंगल में शिकार कर रहा, मछली पकड़ रहा है, आवश्यक कच्ची सामग्री उपलब्ध करा रहा खाने के लिए, और इन कामों के लिए जरूरी आवश्यक औजार, जैसे औजार होगा ना भाई, जानवर वानवर को कैसे मारना है, इनके लिए क्या करता था, पत्थर के औजार बनाता था।
महिलाओं ने घर की देखभाल की, भोजन को पकाया और खाने की देखभाल की। यानी जो महिलाएं होती थी वो क्या करती थी, महिलाएं वही करती थी भैया, घर की देखभाल करती थी और घर का खाना पकाती थी। और जो बच्चे होते थे, बच्चों का लालन पालन पोषण यानी बच्चे पालती थी। आप समझ सकते हैं कि हमारे समाज में पुराने समय में यही होता था। क्या होता था कि जो पुरुष होता था वह घर के बाहर कमाने खमाने, अ, अ, कमाता था, या उस कमाने, उस समय कमाने का मतलब ये समझ लो भाई जंगल से वो लकड़ी लेके आ रहा है और मछली मार के ला रहा है और जंग, जानवर का शिकार कर रहा है। आज के समय में क्या होता है, आज के समय में अगर आप गांव में देखो, आज प्रेजेंट टाइम में तो थोड़ा बहुत बदल गया है, लेकिन पह, पहले के टाइम में क्या था, वही था, ठीक है, बंद कर लीजिए। तो यहाँ पर उस प्रकार की चीजें होती थी, यानी जो महिला होती थी वो क्या करती थी, घर के काम करती थी, घर के काम कर रही है, खाना पका रही है, बच्चों का पालन पोषण करती थी। महिलाएं सामुदायिक घर परिवार का केंद्रित थी, यानी जो महिलाएं थी वो क्या थी, हाउस बेस्ड थी, यानी घर पर ही उस केंद्र थी, यानी घर के कामों को देखती थी, यानी उस, उनका सेंटर क्या था, घर था। पुरुष क्या था, बाहर जाकर के काम करता था, आप कह सकते हो। सिर्फ वह जानती थी कि उनके बच्चों का पिता कौन है, यानी महिलाएं घर पर सारा काम करती थी और महिला को इतना पता होता था कि उनके बच्चों का पिता क्या है, यानी उसका हस्बैंड क्या है, हस्बैंड को क्या करना भैया, बाहर से शिकार उकार करके खाना लाना है, खाने की व्यवस्था करवानी है, वो करना है। और महिलाएं क्या करती थी, घर परिवार में ही समर्पित रहती थी, घर परिवार के कामों को करती थी, बच्चों की देखभाल करती थी, ठीक है। इन चीजों में तब परिवर्तन आया जब मानव समुदाय पशुचारण अवस्था से आगे बढ़ करके एक अस्थाई व्यवस्था के अंतर्गत रहने, यानी कह रहे हैं ये परिस्थितियां पहले बनी थी, लेकिन जब मानव समुदाय का आगे प्रोसेस हुई और जब मानव समुदाय क्या, पशुचारण, पशुचारण का मतलब समझते हैं जब इंसानों ने पशुओं को चराना शुरू कर दिया, या कह सकते हो कि जब इसने खेती करना आरंभ किया और मनुष्य जब एक अस्थाई यानी परमानेंट हाउस बना करके यानी परमानेंट सेटल हो गए, यानी वो लोग रहने लग गए। पहले तो क्या थे, खाने खाना बदोश की तरह एक प्लेस से दूसरे प्लेस क्या करते थे, वो बदलते रहते थे घरों को, लेकिन अब क्या हो गए, परमानेंट, यानी स्थिति में तब चेंज आया जब वो पशुओं को जो चराते थे उसको चराने आज से आगे बढ़े। पहले पशु चराता था, पशु क्या होता था, मान लो आपके पास पशु है तो कभी आप राजस्थान में चरा रहे हो, कभी हरियाणा में, कभी पंजाब में, कभी कहीं पर, यानी आपका कोई परमानेंट घर नहीं है, ठीक है। धीरे धीरे इंसान क्या करने लगा, उसका अस्थायी व्यवस्था तथा अंतर्गत रहने लगा। लंबे समय तक अस्थायी व्यवस्था का यह परिवेश व वातावरण एक समान बना रहा। नहीं कहते धीरे धीरे इंसान जो परमानेंट रहने लगा और उसका पर्यावरण और वातावरण ऐसे बना रहा है। या वही समय था जब घर परिवार की रचना हुई, यानी फैमिली जो प्लानिंग थी या घर परिवार की जो रचना हुई, जब वह यानी खाना बदोश की लाइफ में या जो कह सकते हो कि पशुओं को चराने में था तो कहीं परमानेंट रहता नहीं था, लेकिन जब इंसान क्या करने लगा भाई मेरे, वो परमानेंट रहने लग गया है, यानी कह सकते हो कि वो परमानेंट बस गया। और यहीं से क्या हुई, परिवार की रचना हुई और यहां से फैमिली स्टार्ट हो गई, परिवार बन गया, ठीक है। धन संपत्ति क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं यहाँ पर, जैसे कह रहे हैं आगे देखिए, या या वही समय था जब परिवार के इस प्रकार उत्पादन के बढ़ते महत्व ने सामुदायिक समाज के स्वरूप को बदल दिया। यानी धीरे धीरे क्या हुआ, यही समय था, देखो धीरे धीरे क्या जब से उत्पादन का महत्व बढ़ा, ठीक है भाई, उत्पादन ज्यादा होने लगा, पहले रहते नहीं थे तो खेती करते नहीं थे, जब उन्होंने खेती करना आरंभ कर दिया, ठीक है, जब खेती करना आरंभ किया तो क्या हुआ, उत्पादन का महत्व बढ़ा और सामुदायिक जो समाज के स्वरूप को बदल दिया। धन संपत्ति के संचय के साथ पुरुष और महिलाओं के बीच में संबंध बदल गए। यानी जब धीरे धीरे इंसानों ने क्या करने लग गया, धन का संचय करने लग गया भैया, रुपए पैसे और कह सकते अन्य चीजों को जब उसने क्या किया, संचय का मतलब इकट्ठा करना, ठीक है, संचय का मतलब क्या होता है, जब उसने आ, धन संचय या कह सकते हो इसका संचय करने लगा, या उसका आ, महिलाओं पुरुषों के जो संबंध थे वो बदल गए, क्योंकि समस्त धन संपत्ति उत्पादन का परिणाम थी और उत्पादन पुरुषों का गतिविधि थी। यह कह रहे हैं कि जो संपत्ति थी वह पुरुषों के हाथ में गई, क्योंकि जो पुरुष था वो क्या करता था कि उत्पादन की गतिविधि में पुरुषों का महत्व ज्यादा था। ये कह रहे हैं कि जो काम यानी जो मेहनत से जो पैसा आता था या जो काम करके जो पैसा धन संपदा इकट्ठा किया गया पैसा वैसे को, इसमें पुरुषों की गतिविधि थी यानी उनकी ज्यादा थी कह सकते हो। घर परिवार चलाने तथा घरेलू श्रम करने की तुलना में उत्पादन का मूल्य अधिक आंका गया है। यानी करें घर परिवार चलाने की तुलना में घरेलू श्रम करने की तुलना में उत्पादन का मूल्य अधिक था। यानी कह रहे हैं कि महिलाएं जो घर पर काम करती थी, चूल्हा चौका बर्तन खाना बनाना बच्चों को देखना, इसको कम आंका गया, बल्कि उत्पादन का मूल्य अधिक। उत्पादन का मूल्य का अधिक मतलब होता है कि पुरुष जो खेती करता था, जो पशु को चरा रहा है, जो बाहर से कमा कर ला रहा है, उसको ज्यादा आंका गया। आंका गया यानी उसको उसकी ज्यादा वैल्यू की गई, यानी उसका रेट हाई है भाई, ठीक है। जो पुरुष था जो बाहर से कमा के धमा के ला रहा है वो ज्यादा है, लेकिन जो लेडीज है यानी जो घरों की महिलाएं हैं, जो चौल्हा चौका बर्तन या खाना बनाने का काम कर रही हैं, बच्चों को पाल रही हैं, उसको कम माना गया, घरेलू श्रम को ज्यादा नहीं माना गया। पारंपरिक आर्थिक सिद्धांतों के अनुसार जीवन आर्थिक क्षेत्र और घरेलू क्षेत्र में विभाजित होता था। कह रहे हैं कि पहले जो का टाइम था पारंपरिक, अगर हम आर्थिक सिद्धांत की बात करें यानी इकोनॉमी सिद्धांत क्या था उसका, जैसे एक आर्थिक क्षेत्र होता था, दूसरा घरेलू क्षेत्र में विभाजित होता था। आर्थिक क्षेत्र का फोकस क्रेताओं विक्रेताओं बाजार पर होता था, जबकि घरेलू क्षेत्र में गैर भुगतान वाले ऐसे श्रम के इर्द गिर्द रखा गया जो जीवन चलाने के लिए आवश्यक था। यानी घरेलू क्षेत्र यानी पुरुष जो था वह आर्थिक क्षेत्र में कह सकते हो काम करता था और महिला जो थी वह घरेलू क्षेत्र में, यानी कह सकते कि जो आर्थिक क्षेत्र था उसमें जैसे चीज़ों को बेचा जा रहा, खरीदा जा रहा है, या बाजार का क्षेत्र था। और घरेलू क्षेत्र जो था उसमें गैर भुगतान करने वाले, जैसे मान लो कि महिलाएं घर पे काम करती हैं उनको कोई मेहनताना थोड़ी मिलता है, पैसा थोड़ी मिलता है, सैलरी थोड़ी मिलती है, लेकिन पुरुष अगर कहीं बाहर काम करता है तो उसको सैलरी मिलती है। तो वही कह रहे हैं कि घरेलू श्रम के भी विभाजित किया गया। उत्पादन में उन्हीं मर्दों या सामान की गणना की गई जो बाजार में बेचे जाते थे, यानी उत्पादन वही उसी को माना जाता था जो बाजार में बेचे जाते थे। इसलिए घरेलू क्षेत्र क्षेत्र आर्थिक क्षेत्र के दायरे से बाहर छूट गया, यानी जो घरेलू क्षेत्र था उसको कम मापा जा रहा था और आर्थिक क्षेत्र को ज्यादा मापा जा रहा। कार्य को हम ऊर्जा की किसी ऐसी गतिविधि या किसी ऐसे खर्च के रूप में विभाजित करेंगे, यानी जो काम किया जाता था हम उसको किसी ऐसे खर्च के रूप में देख सकते हैं या कह सकते हैं जो खर्च हो रहा था, ठीक है, यहाँ पर ऐसे खर्च हो रहा जिससे दूसरों के लिए मूल्यवान सेवाओं और उत्पादन उत्पादों का उत्पादन होता था, यानी किसी दूसरे के लिए, जैसे पुरुष करता था वो किसी दूसरे के लिए कर रहा, जैसे मार्केट में बेचने के लिए या उसके लिए कराएं, यानी दूसरों के लिए मूल्यवान सेवाएं या उत्पादों का उत्पादन होता हो। हालांकि कार्य का निष्पादन किसी मजदूरी, वेतन या आय के बगैर भी संपन्न हो सकता है। आर्थिक रूप से कहें तो श्रम बाजार में किया गया कार्य स्पष्ट तौर पर वही कार्य था जिसका निष्पादन वेतन के लिए किया जाता। यानी कह रहे हैं कि काम को वही माना जाता था जिसमें क्या निष्पादन, यानी किसमें कुछ मिले, ठीक है, जिसमें क्या मिले भैया, वेतन मिले, ठीक है। कार्य का कोई कार्य उत्पादक तभी और सिर्फ तभी होता था जब इससे लाभ उत्पन्न हो, यानी कह रहे हैं कि उत्पादन किसी काम को उत्पादन तभी माना जाता था, ठीक है, यानी प्रोडक्शन आप कह सकते हैं, ठीक है, प्रोडक्शन के रूप में तभी किसी चीज को माना जाता था जब उससे लाभ हो, जब उससे पैसे मिले। देखो कह रहे हैं कि पुरुष जो काम करता था उससे लाभ होता था। पुरुष मान लो खेती कर रहा है, ठीक है, या कोई अन्य काम कर रहा है या कहीं कुछ कर रहा है तो उससे उसके पैसे मिलते हैं, या पुरुष अगर खेती कर रहा तो उसको भी क्या, उसको मूल्य मिल रहा। महिलाएं जो काम करती थी उनका कोई मूल्य नहीं है। अब भाई घर के चूल्हा चौका करना है और मान लीजिए कि आपको घर में बच्चे पालने हैं, इसका कोई मूल्य नहीं। वही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। पहला पूरा जो पैरा ये बता रहा है कि महिलाओं का जो वर्क है उसको कमा का गया है, पुरुषों का जो वर्क है यानी बाहर जो कम लकड़ी काट के रहा, मछली पकड़ा, कुछ भी कर रहा कह सकते हो आज के टाइम में, उसको ज़्यादा मापा रहा। पूंजीवादी व्यवस्था महिलाओं को सिर्फ सस्ते श्रम के एक सुविधाजनक स्रोत के रूप में देखती थी। यानी जब समाज बदला और पूंजीवादी व्यवस्था आई, ठीक है, जब पूंजीवादी व्यवस्था आई तो महिलाओं को क्या सस्ते श्रम के लिए माना जाता था। यानी आज भी अगर मैं बात करूं उस टाइम क्या माना जाता था कि जो महिलाएं हैं वह कम पैसे में काम, जैसे मैं अगर एग्जांपल दूं जैसे एक इंडस्ट्री के लिए काम करना है, ठीक है, एक पुरुष काम करता है तो वो उससे बोला कि भाई मुझे पाँच सौ रुपये चाहिए दिन के, और महिला अगर काम कर रही तो तीन सौ। इसमें डिफरेंस है ना भाई, पुरुष अगर मैं मैन काम कर रहा है, एक पुरुष काम कर रहा है तो पाँच सौ है, अरे उस जगह पर महिला काम कर रही है तो उसकी तीन सौ है। यानी कह सकती है कि वही था कि महिलाओं के काम को कम आंका जा रहा था। जब पूंजीवादी व्यवस्था आई तो उसमें भी क्या था, महिलाओं को सस्ते श्रम मापा गया और उनको सुविधाजनक स्रोत के रूप में देखती थी, या महिलाओं को श्रम की एक ऐसी आरक्षित फौज के रूप में देखती जिसका उत्पादन के कुछ क्षेत्रों में श्रम का अभाव होने की दशा में उपयोग किया जा सकता था। आवश्यकता समाप्त होने के बाद इस श्रेणी में यानी महिलाओं द्वारा किए जाने वाले श्रम को खारिज किया जा सकता है। यानी महिलाओं को इन जो पूंजीवादी व्यवस्था थी वो यूज तो करती थी, लेकिन जहां पर आदमी नहीं है, जहां पर कोई नहीं है, वहां पर महिलाओं का यूज कर लेते थे, उनको कम पैसे देने पड़ते थे, ठीक है। यानी महिला द्वारा किए गए श्रम को नहीं मानते थे। हमने दो, दोनों विश्व युद्ध में यही देखा। इन दोनों युद्धों में जब पुरुष को सेना में काम करने के लिए बुलाया जाता था तब कारखानों में उनकी जगह पर काम करने के लिए महिलाओं को रोजगार दिया जाता था और युद्ध समाप्त के बाद महिलाओं को काम से हटाकर घर वापस भेज दिया जाता था। भाई कह रहे हैं कि जब दो वर्ल्ड वार हुए, first world war and second world war, जब दो वर्ल्ड वार हुए पुरुष भाई युद्ध लड़ने चले गए तो कंपनियों में, इंडस्ट्रियों में पुरुष नहीं रहा तो महिलाएं काम करती थी। लेकिन जब वर्ल्ड वार खत्म हो गया, पुरुष हो गया, तो महिलाओं को हटा दिया गया, जबकि महिलाएं क्या करती थी, कम पैसे में काम कर रही थी, ठीक है। महिलाओं को पूंजीवाद के उभार वाले 1950-1960 के दशक के दौरान कार्यस्थल पर काम करने के लिए पुनः तब प्रोत्साहित किया गया जब उनकी भूमिकाएं अप्रवासी श्रमिकों के समान थी, यानी जब उन्हें सस्ते श्रम के एक भंडार के रूप में देखा जा सका। देखा महिलाओं की स्थिति में परिवर्तन कब आया, क्योंकि जब से पूंजीवाद आया, पूंजीवाद ने क्या कर दिया, कब, पूंजीवाद ने क्या किया कि महिलाएं क्या थी भाई कि कम श्रम में आ जाती थी, कम पैसे मिल जाती थी, ठीक है। वर्ल्ड वार का बता रहे हैं ना कि first world war second world में क्या हुआ, फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकंड वर्ल्ड वार में भाई जो कंपनी वंपनी होती थी, मान लो कि सारे युद्ध लड़ने चले गए हैं, ठीक है, तो कंपनी में इंसान बचा नहीं है, तो ऐसी स्थिति में महिलाओं की भर्ती कर लेते थे, महिलाएं कंपनी में काम कर रही हैं, और जब युद्ध खत्म हो गया तो उनको हटा देते थे, महिलाओं को पुरुष को ले लेते थे, ठीक है। धीरे धीरे क्या हुआ, ये चेंज आया कि 1950-60 के दशक में चेंज क्या आया कि अब महिलाओं को भूमिका ज़्यादा कंपनी में बढ़ गई, यानी इंडस्ट्री में उनकी ज़्यादा भूमिका बढ़ी। रीजन क्या था कि वो कम पैसे में मिलती थी, ठीक है। या फेमिनिज्म जो उबाल आया फेमिनिज्म का, अगर आप देखोगे फेमिनिस्ट जो वो आया वो कहाँ से, पूंजीवाद की देन है। पूंजीवाद क्या, उसने महिलाओं को ज़्यादा कह सकते हो बढ़ाने का प्रयास, क्योंकि वो लेबर क्लास में अगर हम देखें यानी उसके लिए कम पैसे में अवेलेबल थी, ठीक है।
संपूर्ण इतिहास में पूंजीवाद मांग के अनुरूप श्रम की आपूर्ति करने के प्रतिमानों में परिवर्तित करने में बहुत दक्ष साबित हुए। ये कह रहे हैं संपूर्ण इतिहास में अगर देखें जो पूंजीवाद था, अगर पूरे हिस्ट्री की बात करें, पूरे इतिहास की बात करें, उसमें जो पूंजीवाद था श्रम की आपूर्ति के प्रतिमानों में परिवर्तन करने में दक्ष साबित हुआ। यही बात महिला श्रम के प्रयुक्त करने के बारे में भी लागू होती है। सभी समाजों में खासकर विकासशील देशों में आवश्यक लेकिन आमतौर पर गैर भुगतान जैसे जैसे खाना पकाना, साफ सफाई करना, अन्य घरेलू कामकाज, बच्चों की देखभाल, बीमार और वृद्ध लोगों की देखभाल करना, साथ साथ समुदाय आधारित व्याप, व्यापक तौर पर महिलाओं की जिम्मेदारी के रूप में ही देखा जाता। यानी अब जो था, जब आगे चीजें बढ़ी तो जैसे खाना पकाना भैया है, साफ सफाई करना है, घर का काम करना है, बच्चों की देखभाल करना है, बीमार है वृद्ध की देखभाल करना है, इसमें व्यापक तौर पर यानी व्यापक तौर पर यानी बड़े बड़े लेवल तक यानी ज़्यादा बड़े आकार में अगर देखेंगे तो महिलाओं की जिम्मेदारियों को देखा जाता था। गैर भुगतान वाले कार्य का यही प्रतिमान उन महिलाओं पर भी लागू होता है जो आय अर्जित करने के लिए घरों से बाहर जाकर के काम करती थी, चाहे वह बाहर जाकर मजदूरी करती या स्वरोजगार, किसी काम में ही क्यों ना लगी हो। घर के बाहर जाकर काम करने वाली जो महिलाएं गरीब घरों से आती हैं वह घरेलू कामकाज के लिए किसी व्यक्ति को खर्च करने का खर्च नहीं उठा सकती। इसलिए बहुत सामान्य सी बात है, यह घरेलू कामकाज परिवार में छोटी बच्चियों या वृद्ध महिलाओं को सौंप दिए जाते थे। यानी कह रहे हैं कि महिलाएं कुछ कामों में, जैसे महिलाएं जैसे भाई खाना बनाना हो, साफ सफाई करना हो, बच्चे पालने हो, इन कामों में महिलाओं को यूज किया जाने लगा। और महिलाओं को जो श्रम था, पैसा जो मिलता था, जो मूल्य था, वो पहले की अपेक्षा जिस प्रकार से माना जाता था कि घरेलू काम को बहुत ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता था, उस समय भी घरेलू काम को उतना ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया। यह उन महिलाओं के लिए कार्य के लिए दोहरे बोझ की तरह बन गया जिनकी मदद करने वाला कोई नहीं होता था। ये प्रक्रियाएं पूंजीवाद का अभिन्न अंग भी रही, हालिया वर्षों में अधिक प्रमुखता से उभरी हैं। ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि पुराना जो समकालीन जो टाइम था उसमें डिस्कस जो दौर था उसमें अगर हम विमर्श की बात करें तो उसमें क्या था कि पुरुष जो काम करता था, जो बाहर काम करता था, उसके मूल्य को ज़्यादा आंका गया और महिलाओं के जो काम था, जो उत्पादन होता था, उसको कम माना गया। ठीक है, अगला पॉइंट देखेंगे, इसमें क्या है, 7.4 है समकालीन विमर्श, यानी प्रेजेंट टाइम में किस प्रकार का डिस्कशन है, डिस्कस हो रही है। ठीक है, तो इसमें अगर आप देखोगे पारंपरिक अर्थ शास्त्र की मान्यताओं के परिणाम महिलाओं के लिए विध्वंसक रहे। नारीवादी अर्थशास्त्र का उभार अर्थव्यवस्था के बारे में मुख्य धारा के आर्थिक चिंतन के समीप और अनुप्रयुक्त दृष्टिकोण के प्रतिक्रिया के स्वरूप रहा। इस संदर्भ में नारीवादी अर्थशास्त्र के लिए एक चुनौती भरा रहा और अदृश्य और गैर भुगतान वाली अर्थव्यवस्था के लिए अदृश्य माना गया। देखो अब हम समकालीन विमर्श में देखेंगे, देखो पहले के टाइम में कह सकते हो कि जो महिलाओं का जो काम करती थी उसको उतना ज़्यादा वैल्यू नहीं दी गई या उतना ज़्यादा नहीं माना गया। जो बाहर काम करते थे, और एक बात ध्यान रखना, जिस काम से पैसे आते थे, ठीक है, जिसका प्रोडक्शन होता था उससे अगर पैसे आते थे उसकी वैल्यू ज़्यादा थी, उसकी कीमत ज़्यादा थी। और जो महिलाएं घर पर काम करती थी उस श्रम की जो कीमत थी वह उस, वो उस श्रम की कीमत ज़्यादा नहीं थी। आप इस बात से समझ सकते हैं, यानी जो पुरुषों का श्रम था उसको मूल्यवान माना गया और महिलाओं के श्रम को अपेक्षता कह सकते हो कम माना गया, ठीक है। अब समकालीन विमर्श में कह रहा है, देखो उत्पादक और पुनरुत्पादक कार्य, देखो गैर भुगतान वाले आर्थिक कार्य को आ, सामने लाकर रेखांकित करना, आ, करने का जेंडर और विकास की बहसों के दायरे के भीतर एक दीर्घ इतिहास रहा। यानी कहने की भुगतान वाले और गैर भुगतान वाले, ठीक है, भुगतान वाले का मतलब ऐसा काम जिसमें पैसा मिलता हो काम करने पर, गैर भुगतान वाले का मतलब होता है कि अगर जिसमें काम किया जा रहा हो उसमें कोई पैसा नहीं दिया जाएगा, ठीक है। जेंडर का विकास की जब बहस हुई तो इसका इतिहास रहा। डेनमार्क के अर्थशास्त्री कह सकते हैं उसने क्या बोला था, उसने किताब लिखी है women's role in economics development, उसने 1970 में लिखा, जिसमें कृषि मूलक अर्थव्यवस्था के लिए महिलाओं के महत्व को रेखांकित किया। यानी जो डेनमार्क का कह सकते हो कि जो अर्थशास्त्री था इसने क्या बोला है, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर में इसने किताब लिखी कि कृषि मूलक जो अर्थव्यवस्था, यानी जहां पर खेती का काम हो रहा है, खेती किसानी का काम हो रहा भैया, वहां पर महिलाओं के महत्व को उसने ज्यादा बताया। कह रहा है कि जहां पर खेती हो रही, खेती यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड जहां पर वर्क है, वहां पर महिलाओं के महत्व को ज्यादा बताया, रेखांकित है। खास तौर पर उपसहारा अफ्रीका यानी सहारा रेगिस्तान या उपसहारा जो है अफ्रीका को महिलाओं के द्वारा किए जाने वाले कृषि प्रणाली को एक व्यापक ग्लोबल इला-, इलाके के रूप में रेखांकित किया, जहां पर पारंपरिक हो तकनीक का प्रयोग करने, करने वाली महिलाओं के ऊपर खाद्य उत्पादन का सारा भार पड़ता है। यानी कह सकते हो कि अब बत, उसने बताया कि अफ्रीका की यहाँ पर जिक्र किया गया, अफ्रीका का एंगल बताया गया कि अफ्रीका में क्या है भैया, वहाँ पर जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वहाँ पर क्या है कि महिलाओं के द्वारा की जाने वाली कृषि प्रणाली है, उसको ग्लोबल के रूप में देखा गया। इसके अतिरिक्त बेस रूप ने कृषि उत्पादन में अपनी भूमिका निभाने वाली महिलाओं तथा उनकी परिस्थिति के बीच पुरुषों के आमने सामने एक सकारात्मक संबंध की पहचान की। उनके कार्यों ने महिलाओं की जरूरतमंद लाभार्थियों के बजाय समाज के उत्पादक सदस्यों के रूप में प्रतिबंध किया। देखो कह रहा है कि यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया कि जो महिलाएं हैं, ठीक है, महिलाएं भैया खेती के लिए बहुत उपयुक्त हैं, या एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो वर्क है उसमें महिलाएं बहुत उपयुक्त हैं। दूसरा, अफ्रीका की अगर यहाँ पर बात की गई कि अफ्रीका में जो एग्रीकल्चर रिलेटेड वर्क है उसमें महिलाओं ही महिलाएं ही ज़्यादा काम कर रही हैं, उसके महत्व को यहाँ पर ज़्यादा मापा गया, उसके एग्जाम्पल को दे करके यहाँ पर बताया गया, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो फोटो भी बनाई गई ना, एक महिला जो है भाई ये सर पे लग के आ रही है और घर का काम कर रही है, ठीक है। और पुरुष जो है देखो ये क्या है, ये इसका पुरुष को बताया गया, देखो ये खाट यानी फोल्डिंग है, क्या कह सकते हो जो बोलते हो, ठीक है, उस पर लेटा हुआ है, तो इसको बताया गया ना, तो इस हिसाब से इसको दिखाने का यहाँ पर प्रयास किया गया। वर्तमान नारी आंदोलन के सर्वाधिक उपयुक्त मुद्दों में से एक यह है कि वह पुनर् पुनरुत्पादन की भूमिका पर खासा जोर देता है। घर परिवार के गैर भुगतान वाले कामकाज के अधिकांश हिस्से को महिलाओं ही संपन्न करती। कह रहे हैं कि घर परिवार में जो गैर उत्पादन, गैर भुगतान, गैर भुगतान का मतलब होता है कि ऐसा काम जिस काम को करने पर कोई मेहनताना या कोई पैसा या कोई वेतन नहीं मिलता है, उस कामों में क्या है कि महिलाओं का, महिलाएं अधिकांश हिस्से में महिलाएं ही काम करती हैं। जैसे परिवार के लिए भोजन पकाना हो भैया, घर की सफाई करना हो, जल हो, ईंधन इकट्ठा करना हो, इसके साथ ही बच्चों या वृद्धजन जो है परिवार के, जो परिवार के उनकी देखभाल करना है, ठीक है। यानी कह सकते हैं कि जो गैर भुगतान करने वाले काम है उनमें महिलाओं की भूमिका ज़्यादा है। क्योंकि आप देखते हो महिलाएं जैसे मानो घर पे काम करती, खाना पकाती हैं, बच्चों को देखभाल करती हैं, उसके लिए मेहनताना थोड़ी लेती हैं, उसको क्या बोला, गैर भुगतान करने वाले कारक हैं, ठीक है। भारत में गैर भुगतान वाले देखभाल के लिए जो कार्य पुरुष करते हैं उनका लगभग दस गुना अधिक कार्य महिलाएं करती हैं। यानी कह रहे हैं कि भारत में गैर भुगतान वाले देखभाल के कार्य जो पुरुष करते हैं उससे दस गुना अधिक महिलाएं कार्य करती हैं। कह रहे हैं कि अगर कोई पुरुष अगर कोई ऐसा कार्य करता है जिसका उसको वेतन नहीं मिलता है, उससे दस गुना यानी टेन परसेंट अधिक है महिलाएं कार्य करती हैं जिनका उसको काम करने पर कोई भुगतान नहीं है, उसका लगभग दस गुना अधिक कार्य महिलाएं करती हैं। गैर भुगतान वाले कार्य का तीन चौथाई हिस्सा घरेलू कामकाज वाला है। यानी करें गैर भुगतान वाले जो काम है उसमें तीन चौथाई जो काम है वह घरेलू कामकाज है, जो साफ सफाई, स्वच्छ खाना पकाना, साफ सुथरे जैसे बुनियादी सुविधाओं की पहुंच के अभाव के कारण अधिक गंभीर हो जाता है। अगर तुलना की जाए तो अन्य दो एशियाई देश जैसे चीन और बांग्लादेश की पर विचार करें तो गैर भुगतान वाले कार्य के मामले में वहां पर महिलाएं पुरुषों की तुलना में महज तीन या चार गुना कार्य ही करती हैं। तो यहाँ पर ये कह रहा कि जो महिलाएं काम कर रही हैं उन महिलाओं के काम करने पर ऐसे महिला कितना काम करती है जिससे उसको पैसे मिलते हैं, या गैर भुगतान करने वाले काम ज़्यादा कर रही है। नहीं कह रहे हैं महिलाएं जो हैं वह वो उस कामों को ज़्यादा कर रहे हैं जिन कामों को करने से उनको ज़्यादा मेहनताना या पैसा नहीं मिल रहा है, ठीक है। और पुरुष उन कामों को ज़्यादा कर रहे हैं जिसमें उनको मेहनताना मिलता है, और ऐसे काम बहुत कम करते हैं जिसमें मेहनताना ना मिलता हो, ठीक है, जिसमें सैलरी यानी पैसे इनकम नहीं है, ठीक है। सन 2015 में वैश्विक श्रम सहभागिता दर, दर महिलाओं की 50% थी, यानी करें 2015 में अगर हम महिलाओं के श्रम की बात करें कि महिलाओं की श्रम में यानी वर्किंग में कितना पर भागीदारी है तो 50% थी, यानी महिलाओं की भागीदारी 50% है, जबकि पुरुष के लिए यह 77% थी, यानी पुरुष जो है ऐसे काम को कर रहे हैं उनकी सहभागिता यानी जो मेल है वह 77% है और महिलाएं 50% हैं, ठीक है। श्रम बल और रोजगार दर में महिलाओं की सहभागिता आर्थिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक मुद्दों पर घर परिवार में देखभाल के कामों के विभाजन के कारण बुरी तरह प्रभावित। कह रहे हैं कि महिलाओं की जो सहभागिता या जो महिलाएं काम कर रही है वो इसलिए कम है क्योंकि महिलाएं ज़्यादा उनकी जो भागीदारी है ऐसे कामों ज़्यादा है जो घर परिवार के कामों से विभाजन के कारण उसे बुरी तरह प्रभावित हैं। मानव विकास रिपोर्ट 2015 यह बताती है कि वैश्विक कामकाज का बहत्तर फीसदी हिस्सा महिलाओं द्वारा किया जाता है, यानी पूरे विश्व में अगर बात करें जो काम किया जाता है वो 72% यानी 52% जो काम है महिला द्वारा किया जाता है, जबकि पुरुष सिर्फ 48% हिस्से का ही संपन्न करते हैं। लेकिन इस तथ्य के बावजूद कि महिलाएं आधे से अधिक काम का बोझा अपने कंधों पर उठाती हैं, उन्हें कार्य के दोनों क्षेत्रों में नुकसान ही उठाना पड़ता है, चाहे वह भुगतान वाले कार्य हो या गैर भुगतान वाले कार्य। नहीं कहें कि महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा काम कर रही हैं, लेकिन उनको खामियाजा उठाना पड़ता है, चाहे वो भुगतान वाले क्षेत्र में काम करें या चाहे गैर भुगतान वाले क्षेत्र में काम करें, उनको उतना नहीं मिल पा रहा है। भुगतान और गैर भुगतान वाले कार्यों के प्रतिमान ऐसे होते हैं जो एक दूसरे पर बल देते हैं या बल प्रदान करते हैं। देखो, भुगतान वाला कार्य कुल कार्य का उनसठ प्रतिशत है, यानी भुगतान वाला कार्य क्या है, कुल कार्य का 59% है। यह अधिकांश घरों के बाहर जाकर के किया जाता है। भुगतान वाले कार्य में पुरुषों का हिस्सा 38% है और महिलाओं की हिस्सेदारी 21% का लगभग दोगुना है। यानी कह रहे हैं कि ऐसे काम जिनमें पैसा मिलता है या जिनमें इनकम होती है उन कामों को पुरुष ज़्यादा करते हैं, और ऐसे काम जिनमें पैसा ज़्यादा मिलता है उन कामों में महिलाएं कम हैं। ठीक है, कह रहे हैं कि ऐसे काम जिनमें काम करने से पैसा मिल रहा है उसमें 38% पुरुष हैं और महिलाएं 21% हैं, लेकिन जिन कामों में करने से पैसा बिल्कुल नहीं मिलता उसमें महिलाएं ज़्यादा हैं तो वही करें कि महिलाएं ऐसे कामों को ज़्यादा कर रही हैं जिनके कामों को करने से उनको ज़्यादा इनकम नहीं हो रही है या ज़्यादा पैसे नहीं मिलते हैं। पुरुष उन कामों को ज़्यादा कर रहे हैं जिनको काम करने से उनको पैसे मिल रहे हैं। गैर भुगतान वाले कार्यों के घरों के भीतर संपन्न किए जाते हैं, यानी गैर भुगतान वाले जो काम है ज़्यादातर घरों के भीतर हैं, मुख्यतः इनमें देखभाल करने जैसे कामकाज शामिल हैं। गैर भुगतान वाले कार्य का 21% जिनमें से 30% का निष्पादन महिलाएं करती हैं। यानी अगर हम बात करें ऐसे काम जिनमें पैसा नहीं मिलता, अगर वह इक्कीस परसेंट, सॉरी, फोर्टी वन, इकतालीस परसेंट है तो इकतालीस परसेंट में से थर्टी परसेंट महिलाएं काम करती हैं, जबकि गैर भुगतान काले, यानी देखो क्या कर रहा हूं, जिनमें पैस, जिन कामों को करने से पैसा मिलता है, ठीक है, उसमें पुरुष ज़्यादा हैं। और कह रहे हैं कि जिन कामों को करने से पैसा बिल्कुल नहीं मिलता है उसमें महिलाएं तीस परसेंट है और पुरुष दस परसेंट हैं, ठीक है, टेन परसेंट है, यानी तीन गुना की बात है। इस प्रकार यह असंतुलन सामने आता है। भुगतान वाले कार्य पर पुरुष का प्रभुत्व है, यानी करें कि पुरुषों का जो वर्चस्व है, जो उनका दबदबा है, उन कामों में ज़्यादा है जिन पर पैसे मिलते हैं। यानी पुरुष उन कामों को ज़्यादा कर रहे हैं जिन कामों को करने से उनको सैलरी मिलती है, उनको पैसा मिलता है, उसको कुछ मिलता है। और महिलाएं उन कामों को ज़्यादा कर रही हैं जिन कामों को करने से उनको पैसा वैसा कुछ नहीं मिलता, उन कामों को ज़्यादा कर रहे हैं जो गैर भुगतान, गैर भुगतान का मतलब यानी उसमें कुछ उसको पैसे नहीं मिलेंगे, यानी कोई आपको दिया नहीं जाएगा, कुछ मिलेगा नहीं, तो उन कामों को ज़्यादा करेंगे। जैसे यहाँ पर चित्र के माध्यम से ये बता भी दिया गया, उसको एग्जाम्पल दे करके यहाँ पर आपको समझाया भी गया कि किस प्रकार से किया गया। तो इस कामों को जैसे कलर कलर कामों को, अन्य चीज़ों को जैसे यहाँ पर बताया गया है कि ग्लास सीलिंग और दुनिया भर की बातें यहाँ पर बताई गई। तो यही बातें हैं जो आपको इसमें समझाई गई हैं, जो बातें यहाँ पर बताई जा रही हैं। तो इस बातों को आप ध्यान से समझने की सिर्फ क्या करिएगा, कोशिश कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसको आप और भी ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप जब इसको डिटेल में पढ़ेंगे ना, तो उन कामों को जब आप, आप इसकी डिटेलिंग में जाओगे ना, तो आपको ज़्यादा डिटेल में इस चैप्टर आपको समझ में आएगा। तो इतना तो बहुत है, अगर आप इसको एक्सप्लेन करेंगे तो इसको और भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी बातें हैं, जैसे भुगतान वाले देखभाल संबंधी, नहीं करेंगे भुगतान वाले ऐसे कौन से कार्य हैं जिसमें देखभाल है, जैसे बहुत सारे काम हैं। गैर भुगतान वाले कार्यों में यानी ऐसे काम जिसमें काम करने से पैसा नहीं, बिल्कुल नहीं मिलता, उसमें महिलाएं ज़्यादा काम कर रही हैं, ठीक है। पुरुष उन कामों को ज़्यादा कर रहा है जिसमें उसको पैसा मिलता है, जिसमें उसकी इनकम हो रही है, ठीक है। तो ये काम यहाँ पर बताया गया। ये दो पॉइंट थे, इन दो पॉइंटों को तो हमने तो बता दिया। एक पॉइंट और इसमें बचा है जो इंपॉर्टेंट है, इसको जो मैंने आपको बताया ना, इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर एक बार समझ गए ना तो समझ जाओगे तो आपको लिखने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी, उसमें कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी लिखने में, या इसको कैसे लिखूँ कैसे नहीं लिखूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब हम बात करेंगे सेवन पॉइंट सेवन में आ जाइए, ठीक है।
देखो एक काम करना, जो गैर भुगतान वाले, गैर भुगतान वाले बार बार जो हम लोग उसमें बातें कर रहे हैं ना, इसको थोड़ा पेज वेज कॉपी में एक बार लिख लेना, अपनी समझ के अकॉर्डिंग बता लेना कि इसमें क्या क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। कि जो परसेंटेज की बात करता है भाई, काम भुगतान वाले कामों में महिलाओं का परसेंटेज इतना है, या इसको एक टेबल बना करके लिख लेना, ठीक है, अगर करना होगा। आगे देखिए, कार्य कार्यस्थल में जेंडर भेदभाव, हिंसा और हिंसा को देखेंगे कि कार्यस्थल में महिलाओं के साथ कैसा भेदभाव, यानी जेंडर भेदभाव। जेंडर का मतलब होता है कि समाज जो भेदभाव कर रहा है, ठीक है। देखो महिला है पुरुष है, दो चीजें हैं, लेकिन समाज उनमें जो भेदभाव करता है उसको कैसे करना। देखो धमकियों के रूप में तथा शारीरिक और मौखिक अमौखिक में दुर्व्यवहार की शक्ल में कार्यस्थल पर की जाने वाली हिंसा, व्यावसायिक हिंसा बहुत सी श्रमिकों के लिए चिंता का एक विषय है। देखो कह रहे हैं भैया धमकियों के रूप में या शारीरिक या मौखिक रूप में दुर्व्यवहार जो होता है या कार्यस्थल पर जो व्यवसाय होते हैं वहाँ पर श्रमिकों के लिए एक चिंता का विषय है। आप कहीं पर काम करते हैं, ठीक है, कहीं पर आप किसी कंपनी में काम करते हैं, किसी स्कूल में काम करते हैं, किसी कॉलेज में, किसी आप किसी भी दफ्तर में आप काम करते हैं, तो काम करते समय आपको जो धमकियाँ मिलती हैं, जो आपको लोग कमेंट कर रहे हैं, जो आपके लोग दुर्व्यवहार कर रहे हैं, जो आपके लोग हिंसा करते हैं, ये एक चिंता का विषय है। पहली बात तो पुरुषों के साथ भी होता है, दूसरी बात महिलाओं के साथ भी होता है, ठीक है। तो पहली बात यानी पुरुषों के साथ भी एक समस्या है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इसमें हम जो लोग देखेंगे तो इसमें क्या हो रहा है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। देखो यौन उत्पीड़न का अपराध अनेक लोगों द्वारा किया जाता है, यानी जो यौन उत्पीड़न की अगर बात करें तो क्या है कि अनेक लोगों के द्वारा, अन्य भी लोगों के द्वारा इसको किया जा रहा है, जिसमें शामिल हैं नियोक्ता यानी जो लोग आपको रखते हैं, कर्मचारी, ठेकेदार, ग्राहक। ये क्या है कि लोग क्या कर रहे हैं कि यौन उत्पीड़न अपराध को अनेक द्वारा इन के द्वारा किया जा रहा है। अपराध का यह कार्य बहुत बारीक, सूक्ष्म और अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष हो सकता है। यानी जो ये अपराध जो होता है कार्यस्थल पर जो हिंसा होती है, जो भेदभाव होता है, यह बहुत माइनर लेवल पर होता है। इसको पकड़ना, इसको जानना, इसको सामने लाना बहुत मुश्किल है। तथा यह इरादतन या गैर इरादतन, इरादतन का मतलब होता है भैया जानबूझकर या बिना जाने बूझे, अनजाने में। कई बात होता है ना कि भाई मुझे पता नहीं था मैंने कर दिया, ये लोग जानबूझकर भी कर रहे हैं, कुछ लोग क्या गैर अनजाने में भी करते हैं, हो सकता है। उत्पीड़न का प्रकार कुछ भी हो सकता है, हो सकता हो सत्ता हासिल करने के लिए उत्पीड़न किया गया हो, या हो सकता है कि ऐसा उत्पीड़न के साथ साथ काम करने वाले कर्मचारी और संबंध लोगों की घटित हो, आ, हो रहा हो। कह रहे कि जो उत्पीड़न होता है कार्यस्थल पर, उसका उत्पीड़न होने का जो कारण है वह कुछ भी हो सकता है। जैसे मान लो आप किसी पोस्ट पर काम करते हो, कोई आपको भैया डरा रहा, धमका रहा कि भाई नौकरी छोड़ करके फलाना चला जाएगा तो कल हमको नौकरी मिल जाएगी, इस प्रकार का भी उत्पीड़न हो सकता है।
या जो कर्मचारी हैं या उनमें लोगों में आपस में हो सकता है, या सलाहकार, ग्राहक या जन समुदाय के सदस्य के प्रति व्यवहार करते समय ऐसे उत्पीड़क को अंजाम दिया गया। ऐसी स्थिति में जबकि ऐसी स्थिति में जबकि कहें जब घटित हुआ हो, या हो सकता है कि सलाहकार, ऐसी स्थिति जबकि नौकरियों की संख्या बहुत कम है और बहुत सारी युवा लड़कियां काम खोजने का प्रयास करती हैं, तब लड़कियों को काम दिलाने या किसी नौकरी में उन्हें भर्ती कराने के नाम पर उनका यौन उत्पीड़न करना बहुत सी आम बात हो गई है। आज होता नहीं कि वो नौकरी दिला देंगे, अरे अखबार में मैं तो सुनता हूँ डेली आता है कि नौकरी का झांसा दे करके यौन हिंसा कर लिया, इस प्रकार की बहुत खबरें आती हैं भाई। ठीक, मैं कभी-कभी अखबार में आता, मैं देखता हूँ उसमें आता है। तो इस कह रहे हैं कि आज के समय में क्या हो रहा है कि नौकरी के नाम पर, ठीक है, प्रमोशन के नाम पर, ठीक है, यौन उत्पीड़न कर लेना, सीनियर लोग कर रहे हैं या कोई और कर रहा है, इस प्रकार की जो घटनाएं हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ी। आज ऐसी स्थिति है क्या, बहुत सारी जो युवा लड़कियां हैं वह काम खोजने का प्रयास करती हैं और नौकरी दिलाने के नाम पर क्या है उनके साथ भैया तुमको नौकरी दिलाएंगे, अरे तो ये तो यौन उत्पीड़न बहुत पैसे वैसे ठगी भी हो जाती है इसमें, ठीक है, अखबार में मैंने बहुत सुना है, ठीक है। तो यौन उत्पीड़न भी होता कि नौकरी का झांसा दे करके इतने दिन तक उसका इतना दिन का झांसा दिया, उसके साथ रहा, बाद में भाग गया, इस प्रकार की खबरें। तो आज जो नौकरी दिलाने के नाम पर इस, इस नाम पर इस बहुत आम, आम सी बात हो गई है। और यौन उत्पीड़न की यह बात यही नहीं रुक जाती है, इसमें शिक्षण और प्रशिक्षण संस्थानों में काम कर रही महिलाएं, घरेलू महिला श्रमिक, विस्थापित मजदूर, नौकरी की अल्प सुरक्षा वाली मजदूर महिलाएं तथा ऐसी महिलाएं शामिल हैं जिनकी संख्या बहुत अधिक है, जिनकी लेकिन जिनकी निगरानी पुरुषों की बहुत कम संख्या द्वारा की जाती है। कह रहे हैं कि जो उत्पीड़न है ना, जो वर्किंग प्लेस है, ये नौकरी के नाम पर भी हो रहा है, महिलाओं के साथ यौन हिंसा हो रही है, यौन उत्पीड़न हो रहा है, ठीक है, बल्कि जो नौकरी कर भी रही है, मान लो किसी एजुकेशन सिस्टम में काम करती है, वहां भी, भी उनका पुरुष, पुरुषों के द्वारा उनका शोषण हो सकता है भाई, या किसी कंपनी में काम कर रही है, कोई मजदूर है, कोई श्रमिक है, या कोई विस्थापित महिला है, इस इन लोगों के साथ भी क्या है, बहुत बड़ी संख्या में क्या होता है, महिलाओं के साथ क्या हो रहा है, यौन उत्पीड़न, जिनकी निगरानी पुरुषों की बहुत कम संख्या द्वारा की जाती है, यानी पुरुष जो है उनको पता भी नहीं चलता है, या कह सकते हैं कि बहुत कम ऐसे पुरुष हैं जो उनका क्या कर रहे हैं, शोषण कर रहे हैं। यानी कुछ ऐसे लोग हैं कह सकते हो कि भाई फायदा उठा रहे हैं या इस प्रकार की चीजें हो रही है। यानी वर्क, वर्किंग प्लेस पर अगर हम देखें तो नौकरी के नाम पर, प्रमोशन के नाम पर, या कह सकते हो कि अच्छी काम दिला देंगे, ऐसा करवा देंगे, वैसा करवा देंगे, चाहे एजुकेशन सेक्टर हो, चाहे कोई कंपनी हो, चाहे कोई उद्योग धंधे हो, चाहे कुछ भी हो, इस प्रकार की जो घटनाएं हैं वह चाहे मजदूर महिला हो, चाहे नौकरी पेशा वाली हो, चाहे विस्थापित मजदूर हो, महिला घरेलू जो श्रमिक हैं, इनके साथ भी इस प्रकार की जो हिंसक घटनाएं हैं वह होती रहती हैं।
महिलाओं और लड़कियों के विरुद्ध की जाने वाली हिंसा का एक अन्य रूप मानव अवैध व्यापार भी है, यानी ह्यूमन ट्रैफिकिंग, यानी जिन्हें मानव खरीद फरोख्त करना। अरे सुना होगा ना, वो नेपाल से लड़की बेच देते हैं बहुत, तो मैंने ऐसे सुन रखा कि दुबई उबई में बेच देते हैं लोगों को, ऐसे पकड़ ले जाते हैं लड़कियों को, झांसा दे करके जा करके बेच देता। इस प्रकार यानी ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है, यानी मानव व्यापार, बेच देना, ठीक है, इस प्रकार की भी घटनाएं या लड़कियों के विरुद्ध या महिलाओं के विरुद्ध हिंसा तो हो रही, लेकिन उनको सिर्फ शोषण की बात नहीं बल्कि उनको बेच भी दिया जा रहा है, यानी मानव अवैध व्यापार भी है। अवैध होने के बावजूद यह पूरी दुनिया में लाभदायक व्यवसाय या बिजनेस विद्यमान की कह रहे हैं कि आज के समय में लड़कियों को बेचना, महिलाओं को बेचना, बच्चों को बेचना, खास करके यहाँ पर महिलाओं लड़कियों की हम बात कर रहे हैं, उनको जो बेचा जाता है यह व्यापार क्या है, बहुत लाभदायक है, यानी बहुत पैसे करोड़ों का व्यापार हो रहा है। अरे जो सऊदिया होती हैं पता नहीं कहाँ कहाँ बेचते रहते हैं, मुझे हाँ ये सब अखबार अखबार में कभी कभार छपता है, ठीक है। तो ऐसे जब हो जाता तो इस प्रकार की यानी हिंसा हो रही, बल्कि क्या उनको लड़कियां जो हैं बहुत ऐसी होते हैं कि उनके साथ व्यापार हो रहा। 118 देशों में सन दो हज़ार सुनना, एक सौ अट्ठारह देशों में सन 2007 में और 2010 के बीच 136 राष्ट्रीयों राष्ट्रों से आने वाले इस अवैध व्यापार के शिकार लोगों की पहचान की गई। शिकार से उत्पीड़ित इन सभी लोगों के करीब 55 से 60 परसेंट लोग महिलाएं थीं। इन महिलाओं में से अधिकांश अवैध व्यापार या तो यौन शोषण के लिए किया जा रहा था या फिर बंधुआ मजदूरी के लिए। कह रहे हैं कि 118 देशों में ऐसे लोगों को पकड़ा गया जिनको दूसरे देश में ला करके बेच दिया गया था, जिसमें से 60 परसेंट महिलाएं थीं। कितनी थी? 60 परसेंट। यानी एक देश से दूसरे देश में किसी को पकड़ लेना, बहला फुसला करके नौकरी के नाम पे झांसा दे करके कैसे भी, ठीक है, पकड़ा गया, दूसरे देश में बेच दिया गया। तो कितना 118 देशों में लगभग 136 राष्ट्रीय वालों ने, यानी अलग-अलग देश के लोग जो उसमें थे उनको बेचा गया था, और उसमें से जितने लोगों को खरीदा और बेचा जा रहा था उसमें से 60 परसेंट महिलाएं थी। और महिलाएं जो थी उनका जो व्यापार हो रहा था यौन शोषण के लिए या फिर उनसे मजदूरी करवाने के लिए, लेबर के लिए, माने काम, घरों के काम करने के लिए, ऐसे भी बहुत बार देखा है भी काम करवाने के लिए, इस प्रकार के, यानी बंधुआ मजदूरी करवाने के लिए या तो यौन शोषण करवाने के लिए 60 परसेंट महिलाएं, यानी जो खरीदा खरीद फरोख्त जो रही मानव तस्करी जिसे ह्यूमन ट्रैफिकिंग बोला जाता है, उसमें लगभग 60 परसेंट लड़कियां थी, ठीक है। भुगतान करके कराए जाने वाले घरेलू कामों के संदर्भ में ऐसा शोषण आम बात है, खासकर विकासशील देशों में ऐसा काम करने वाली विस्थापित या श्रमिकों की मामले के तौर पर उभरा है। लोगों के घरों में काम किया इस प्रकार का शोषण श्रम कानून के दायरे से अक्सर बाहर ही रह गया है। करें कि बहुत जगह पर ऐसा होता है कि लोग क्या हो, छोटी छोटी बच्चियाँ, छोटी छोटी लड़कियाँ गरीब हैं, उनको काम पर रख लेते हैं, उनको ज़बरदस्ती, या कई बार तो ऐसा भी हो सकता है, ऐसी स्थिति हमारे देश में कि लोग अपनी ही बच्चियों को बेच देते हैं। तो ऐसे समय क्या वो आ, काम कर रही हैं, घरेलू छोटी छोटी हैं, दस दस बारह बारह साल की हैं, घरों में काम कर रही हैं ज़बरदस्ती, एक प्रकार का शोषण हो रहा है। यानी क्या है कि बंधुआ मजदूरी जो उनसे करवाई जा रही है, बल प्रयोग का भी उनको मारना पीटना, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। वह घरेलू श्रम को साप्ताहिक या कोई छुट्टी दिए बगैर दिन भर के 18 घंटे लंबे लंबे काम कराने के लिए मजबूर हो सकते हैं। ऐसा करने से सामाजिक परस्पर क्रिया करने इन श्रमिकों के पास बहुत ही कम क्षमता और बहुत ही कम समय बचता है। कार्य की दशाएं अक्सर बहुत खराब हैं। श्रमिकों को भरपेट भोजन नहीं मिलता है, किसी प्रकार की डॉक्टरी या चिकित्सीय सहायता भैया उनको नहीं मिलती है, ना तो उनके पहुंचती है। बहुत संभव है कि घरेलू काम करने वाली या करने वालों को शारीरिक या यौन अत्याचार भी किए जाते हैं, उनको मारा जाता है, पीटा जाता है, ठीक है। ऐसे पता नहीं कहाँ मैंने देखा था कि शायद कोई पता नहीं सीरियल उरियल था उसमें आ रहा था, ठीक है। वो लड़की को पता नहीं किसने बेच उच दिया था ला करके, और किसी के घर पे काम करती थी वो दिन भर बेचारी सत, सत उसमें जो दिखा रहे थे चौदह पंद्रह साल की लड़की रही होगी, ठीक है। उसके दिन भर काम भी करती थी, बर्तन भी मांजती थी, और उसकी जो पता नहीं उसकी जो वाइफ थी उसको मारती थी, पीटती भी, दिन भर काम भी करवाती थी। तो वही कह रहा था कि जो जो घरेलू श्रम में जो बंधुआ मजदूरी के तौर पर जो चाहे लड़का हो या लड़की हो, छोटा जो बच्चा है दस बारह साल के पंद्रह साल के जो हैं, इनको क्या मारा जा रहा, पीटा जा रहा, खाना भी नहीं दिया जाता, भोजन भी नहीं मिल रहा, दवाई भी नहीं मिल रही, इन ये भी एक प्रकार से हिंसा, जो शारीरिक हिंसा अत्याचार भी उनसे किए जाते हैं। इन सब के बावजूद घरेलू कामों को करने वाले बहुत सारे श्रमिकों को इन अत्याचारों को सहते हुए अत्याचारी नियोक्ता के साथ काम करना पड़ता है। यानी इन सब चीज़ों को सहकर भी उनको काम करना पड़ रहा है, उन्हें अपने परिवार को सहारा देने के लिए काम करने की जरूरत ही है। अब निम्नलिखित बॉक्स में महिलाओं के कार्य के बारे में कुछ प्रकार विचार यहाँ प्रस्तुत किए गए हैं। देखो यहाँ पर महिलाओं के बारे में प्रत्येक अवसर को बंद करना, प्रत्येक स्थिति को अक्सर ढाल लेना। नहीं, कई बार होता है महिलाएं कई बार उसको ढाल भी लें। कुछ ऐसे मुद्दे जिनका सामना महिलाओं को सशक्तिकरण दौरान करना पड़ा है, तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल भी दिए हैं, कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको बताई भी गई बड़े बड़े महानगरों उसके यहाँ पर फिर आइए उन चीज़ों को सुझाव दिया गया है कि इन चीज़ों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। सुझाव थोड़ा देख लेते हैं कि ये यहाँ पर सुझाव किस आधार पर दिएगा। देखो, वर्तमान परिदृश्य में जेंडर असमानता को मजबूती प्रदान करने वाले सामाजिक मानक और व्यवहार गहराई तक अपनी जड़ें जमाए हुए हैं, यानी, जमाए हुए हैं। इन मानकों और व्यवहारों के कारण महिलाओं और लड़कियों के पास विकल्प और अवसरों का दायरा बहुत सीमित हो जाए। कह रहे कि आज के समय में महिलाएं हैं, जो लड़कियां, उनके पास जो अवसर हैं, यानी जो काम करने का, पढ़ने लिखने का, आगे बढ़ने का जो अवसर है वह बहुत कम है, बहुत लिमिटेड है, ठीक है, अवसर उनके पास कम है, ठीक है।
इस स्थिति से निपटने के लिए आवश्यक है कि भारत में बड़े पैमाने पर प्रांतों में सेकेंडरी और शिक्षा में जेंडर अंतराल की भरपाई की जाए, नौकरियों का सृजन करने वाली बाधाओं को समाप्त किया जाए, बुनियादी क्षेत्रों में महिलाओं के लिए कौशल शिक्षित का विस्तार किया जाए, नहीं महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाया जाए, लिखाया जाए या उनको स्किल हो या अन्य चीज़ों को उनको काम किया जाए। इस चीज़ों को करने से जो शोषण है, जो इस प्रकार की चीज़ें नहीं होंगी और जो उनके साथ भेदभाव रहा वो कम होगा। महिला उद्यमियों को सुलभ कराने के लिए वित्तीय तथा डिजिटल सेवाओं की पहुंच को विस्तार किया जाए, संगठनों में जेंडर के हिसाब से विधि नीतियों तथा व्यवहारों को बढ़ाया जाए। यानी कोई भी अगर संगठन है तो उसमें महिलाओं और पुरुषों की संख्या बराबर रखी जाए, महिलाओं को भी उतनी सैलरी दिया जाए जितना पुरुषों की दी जाती है। इस प्रकार के कामों को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। महिलाओं के लिए तथा कानून को कानून को लागू करने के लिए प्रावधानों को सशक्त बनाया जाए। घरेलू कामकाज, बच्चों तथा वृद्धजनों की देखभाल के लिए अत्यधिक बोझा को संबोधित करने के लिए आधारभूत जो संरचनाएं हैं, जो सेवाएं हैं, उनको उन्मुख किया जाए। यानी कह सकते हैं कि जो घरेलू कामकाज है, जो बच्चे हैं, वृद्धजन जो देखभाल है, इनको काम करने से जो महिलाओं को पैसे मिले वो ज़्यादा मिलने चाहिए, ठीक है। समाज में जो महिलाओं की भूमिका के बारे में गहरी जड़ें जमा चुकी उन प्रवृत्तियों को नया आकार प्रदान किया जाए। विशेष तौर पर शिक्षित जो मध्यम वर्गीय परिवार में संपन्न अनेक समाज पीढ़ीगत जो परिवर्तन है ऐसे दौरे से गुजरे हैं, जहां देखभाल का जिम्मा पुरुषों और महिलाओं पर एकाधि एकाधिक उठाया जा रहा है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ किया जा सकता है जो शेष है तथा कार्यों के क्षेत्र में गहराई तक अपनी जड़ें जमा चुकी जेंडर असमानता को संबोधित करने के लिए तीव्रता कार्रवाई करने की आवश्यकता है। कह रहे कि महिलाओं के साथ जो हिंसा हो रही है उसके लिए कानून बने या आवाज़ उठी जा उठाई जाए या जो जागरूकता बढ़ाई जाए, महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई में प्रमोट किया जाए या उनको स्किल सिखाया जाए या कौशल सिखाया जाए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां की जाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां उनके लिए सृजन किया जाए, तो कह सकते हो कि जो उनके साथ या जो कह सकते हो भाई वर्क प्लेस पर या जो काम करती हैं वहाँ पर जो उनके साथ शोषण हिंसा हो रही, जो शोषण हो रहा, उसको सही रखा जाए या उसको कम करने के लिए यही चीज़ें करने से, या कह सकते हैं कि जो उनको बेचा जा रहा, खरीदा जा रहा, जो खरीद फरोख्त हो रही है, जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है, उसको भी रोक लगानी चाहिए। इन चीज़ों को अगर हम करते हैं तो इन सब चीज़ों से निजात मिल सकती है। या ये सुझाव कुछ इसमें दिए गए हैं। तो इसमें जितना इम्पोर्टेंट था, लगभग जितना सेक्शन था उतना तो मैंने आपको बता दिया है। जो आपका चैप्टर नंबर क्या था, सिक्स सेवन था, ठीक है। तो चैप्टर नंबर सेवन में जितना था उतना तो मैंने बता दिया, जो जो इंपॉर्टेंट सेक्शन थे उतने मैंने बता दिए हैं। अब अगला जो होगा मैं चैप्टर नंबर एट आपको बता दूंगा, ठीक है। तो एक काम करना, इसको आज जाने के बाद ना एक बार मैंने तो पढ़ा दिया, एक बार दोबारा पढ़ लेना, ठीक है। तो दोबारा पढ़ लोगे तो आप थोड़ा आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ठीक है।
Okay sir.